Krishna's healthy tips cooking and blog.
Hello friends, welcome back to my channel. आशा करती हूँ आप सभी अच्छे हैं, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज हम बनाएंगे Reshmi Chicken. एक जैसा चिकन खाते खाते अगर बोर हो गए हो तो बिल्कुल ये रेसिपी आप ट्राई कर सकते हो। Reshmi Chicken का टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है। कोई भी गेस्ट आए तो भी तब भी आप सर्व कर सकते हो। ये चावल, रोटी, पराठा, नान, फ्राइड राइस, पुलाव सभी के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं। हम लोग अक्सर रेस्टोरेंट में या तो फिर किसी दावत खाने में ये Reshmi Chicken खाए हैं और हम जानते ही हैं इसका टेस्ट कितना बढ़िया होता है। और घर पे भी बहुत आसान तरीके से ये Reshmi Chicken बनाया जा सकता है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए आप लोग मेरा ये Reshmi Chicken का रेसिपी देख लो।
Reshmi Chicken बनाने के लिए मैंने लिया है 800 ग्राम चिकन विद बोन। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल चम्मच दही, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, क्वार्टर टी स्पून जीरा पाउडर, क्वार्टर टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, क्वार्टर टी स्पून हल्दी powder, one teaspoon chicken masala powder, salt as needed, two chopped red chilli, एक मुट्ठी बारीक कटी हुई धनिया पत्ता। अब डालेंगे फ्रेश क्रीम एक टेबलस्पून। आप हाथों की मदद से इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो स्पून की मदद से भी चिकन को मसाले के साथ मिक्स कर सकते हैं। चिकन को अच्छे से मसाले के साथ मैंने मैरिनेट कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ लेमन जूस। मैं पहले देना भूल गई थी, आप चाहे तो पहले भी दे सकते थे, मैं भूल गई थी तो बाद में दे रही हूँ। फिर से मैं हाथों की मदद से इसको मिक्स कर लिया और इसको हम रेस्ट में रखेंगे एक घंटे के लिए। अगर आपके पास वक्त हो तो आप रात भर भी इसको मैरिनेट करके फ्रिज में रख सकते हैं। रात भर रखने से चिकन और भी ज़्यादा जूसी होंगे। अब चिकन को बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दिया है गैस पर और इस पर हम एक टेबलस्पून सरसों का तेल डाला है और इसमें हम डालेंगे पहले लहसुन। मैंने दस बारह का लिया लहसुन, पहले फ्राई कर लिया और उसमें अब डालेंगे ऑनियंस। मैं ये चार मीडियम साइज़ का ऑनियन स्लाइस कर ले करके लिया है और थोड़ा सा अदरक दे दिया और दिया है काजू बादाम आठ दस पीस और देंगे एक बड़ा साइज़ का टमाटो चॉप कर लिया है। अब इसको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम में रखकर हल्का सा इसको फ्राई करना है। गोल्डन ब्राउन करके फ्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं। मैंने तीन से चार मिनट तक इसको फ्राई कर लिया। थोड़ा सा ऑनियंस का कलर चेंज होगा तब समझ लेना कि इसको फ्राई हो गया है। अब मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया और इसको एक प्लेट में हम निकल लेंगे। इसको अब थोड़ा सा ठंड होने के लिए हम छोड़ देंगे। अब उसी कढ़ाई में मैंने डाला है टू टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल। आप चाहे तो रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल को थोड़ा सा गर्म होने के बाद मैंने इसमें दिया है एक चुटकी भर नमक। मैं इस पर थोड़ा सा आलू दे रही हूँ, बड़ा बड़ा करके आलू का पीसेस मैंने काट लिया है। मैं आलू फ्राई कर रही हूँ क्योंकि इस आलू को मैं चिकन में डालूँगी। चिकन में आलू देना ऑप्शनल है, मुझे पसंद है इसीलिए मैं दे रही हूँ। अगर आपको पसंद नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। आलू फ्राई होते होते टमाटर और जो मसाले मैंने
फ्राई की थी वो भी ठंड हो गई है और इसको हम एक ग्राइंडिंग जार में डालकर इसको पेस्ट बना लिया। इस तरह से पूरी मसाले हम ऐसे पेस्ट बना लेंगे।
मसाला पेस्ट करते करते मेरा आलू भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं। मैं इसको अब निकल रही हूँ कढ़ाई से। आलू को उठाकर उसी तेल में हम डालेंगे दालचीनी तीन चार पीस और इलायची दो तीन पीस इलायची और हम डालेंगे लौंग क्लोव और इसको थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे। एक अच्छी सी खुशबू निकलने के बाद जो ऑनियन का पेस्ट मैंने बनाया था उसको हम देंगे। पेस्ट की हुई मसाला जब डालें तो गैस की फ्लेम को ज़रूर लो में रखना, क्योंकि काजू बादाम है इसमें तो नीचे से ये लग सकती है। तो फ्लेम को लो में रखकर आप मसाले को डालें। अब इसको अच्छे से हम इसको फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को लो में रखकर धीरे धीरे इसको फ्राई करना है और बीच बीच में इसको हिलाना है। इस तरह से फ्राई करते करते जब मसाले का कलर चेंज हो जाए तब समझ लेना मसाला अच्छे से फ्राई हो गया। अब हम इसमें डालेंगे मैरिनेट की हुई चिकन और जो आलू को मैंने फ्राई किया था उसको भी डाल दिया। अब अच्छे से हम चिकन और आलू मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को लो में रखकर थोड़ा सा इसको हम पकाएंगे। पाँच मिनट मैंने इसको पका लिया है। अब इसको हम ढक देंगे। ढक ढक कर इसको हम पकाएंगे। दस मिनट ढककर मैंने पका लिया। अब ढक्कन को हटाकर देखती हूँ। देखो कलर थोड़ा सा चेंज होने लगा है चिकन का। अभी भी थोड़ा सा होना बाकी है क्योंकि चिकन अभी भी पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं हुआ है। ढक ढक कर मैं इसको पकाऊंगी और बीच बीच में हिलाती रहूँगी, नहीं तो नीचे से लग भी सकते हैं। तो मैंने और भी पाँच मिनट पका लिया ऐसे। और अब अब इसमें डालेंगे पानी। मैं यहाँ गर्म पानी डाल रही हूँ, हाफ कप। गर्म पानी ही इस्तेमाल करना, इससे टेस्ट बढ़िया आता है। मैंने अपने स्वाद अनुसार नमक और मिर्च डाला है। आप भी अपने स्वाद अनुसार मिर्च और नमक को डालना। पानी को अच्छे से चिकन के साथ मिक्स करके मैं ढक रही हूँ। ढक कर और पाँच मिनट लो फ्लेम में हम इसको पका लेंगे। पाँच मिनट हो गए, मैं ढक्कन को हटा दिया। देखो कलर कितना बढ़िया आया है और चिकन भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। रेशम जैसा कलर आ गया है, इसीलिए इसका नाम है Reshmi Chicken. और लास्ट में हम डालेंगे गरम मसाला हाफ टेबल स्पून और डालेंगे कसूरी मेथी ड्राई रोस्ट की हुई। मैं हाथों की मदद से इसको क्रश कर लिया। देखो इससे बहुत ही अच्छा स्मेल आता है। अच्छे से मिक्स कर लिया और मेरा Reshmi Chicken बिल्कुल तैयार है। आप लोग भी इस तरह से अगर Reshmi Chicken बनाएंगे तो जिसको भी खिलाएंगे वो उंगलियां चाटती रह जाएंगी। तो रेसिपी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक और कमेंट कर देना और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। और मेरी चैनल में नई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को क्लिक कर लेना, तब भी मैं जब भी नई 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 रेसिपी दूंगी तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंच जाएगी। सभी अच्छे रहिए, खुश रहिए और आज का वीडियो पूरा देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।